इन दिनों टीवी और न्यूज़पेपर्स में आप भी B S three और B S four का नाम सुन रहे होंगे। Supreme Court ने एक बड़ा और अहम फैसला लेते हुए B S three के तहत आने वाले वाहनों की बिक्री पर रोक लगा दी है। Supreme Court के इस फैसले के बाद डीलर्स B S three मानक के तहत आने वाले गाड़ियों को औने पौने रेट में बेच रहे हैं। लेकिन यहाँ पर सवाल ये है कि आखिर ये B S बला क्या है? तो चलिए हम आपको बताते हैं कि आखिर B S क्या है और Supreme Court ने B S three मानक के वाहनों की बिक्री पर रोक क्यों लगाई। B S यानी भारत स्टेट प्रदूषण मापक पैमाना है। Central Pollution Control Board इसे तय करता है। B S norms engine से निकलने वाले हवा प्रदूषक तत्वों के हिसाब से तय होते हैं। B S के साथ लगी संख्या जितनी बड़ी होगी, प्रदूषण के पैमाने भी उतने ही सख्त होंगे। भारत ने साल दो हज़ार में European Pollution norms को इंडिया दो हज़ार स्टैंडर्ड अडॉप्ट किया था। B S पैमाने को यूरोप में यूरो वन, यूरो टू नाम से जाना जाता है। दो हज़ार पाँच में भारत ने इंडिया स्टैंडर्ड का नाम बदलकर B S कर दिया। एक अप्रैल दो हज़ार दस से B S three पैमाना लागू हुआ था। यूरोप में इस वक्त यूरो सिक्स पैमाना लागू है, जबकि भारत में अभी B S four लागू होगा। दो हज़ार बीस में भारत में B S six पैमाना लागू होगा। B S five पैमाने को भारत लागू नहीं करेगा। B S three norms के तहत इलेक्ट्रॉनिक vehicles को जगह मिली थी ताकि प्रदूषण कम हो सके। B S four emission standard के तहत ईंधन का वाष्पीकरण कम किया गया। नए Two Wheeler गाड़ियों को इसी के मानकों के अनुरूप बनाना होगा। गौरतलब है कि Supreme Court ने B S three मानक के वाहकों की बिक्री पर रोक लगाते हुए टिप्पणी की थी कि ऑटो इंडस्ट्री का नुकसान लोगों के स्वास्थ्य से बड़ा नहीं हो सकता।